नमस्कार मैं स्वाती MPCG 24 News at Space में आप सभी का स्वागत है आई ये निज़र डालते आज की कुछ खास ख़ब रुपर लाडली बहनों से एक KYC के नाम पर काली माटी के कियोस का संचालक के द्वारा मांगे जा रही रुपए KYC सासन की ओर से पूरी तरह से निसुल कर रखी गई है लेकिन जानकरी के अभाव में कियोस का संचालक जम कर लूट खसोट मचा रहे हैं एक KYC करने के नाम पर 30-50 रुपए तक की वसोली कियोस का संचालक को के द्वारा की जा रही है बता दे कि सिवरासी हैं चोहान जी ने पिछले महीने लाडली बहना योजना की सुरुवात की और उन्होंने कहा था कि जो भी सेंटर हो अगर उनके द्वारा KYC को लेकर किसी भी बहनों से रुपए लिये जाते है तो उनकी दुकान को तुरंत सील कर उन पर दंडात्मक कारेवाही की जाएगी वही माननी सिवरासी चोहान जी मुख्यमंत्री मध्यप्रदेश दो दिन पूर वही लाडली बहना योजना के कारेक्रम में पहुचे थे जहांपर लाडली बहना योजना को लेकर समस्त जानकारिया उपस्थित लाडली बहनों को दी गई और जिसमें हिदायत भी दी गई थी कि कोई भी अगर लाडली बहनों से कागजात की कारिवाही को लेकर पैसे लेता है तो उसे नहीं छोड़ा जाएगा परनतु देखा गया कि मुख्यमंत्री की बातों को नजर अंदास करती हुए लांजी तहसिल अंतरगत ग्राम काली माटी के स्टेट बैंक के कियोस का संचालक के द्वारा लाडली बहना योजना के लिए आधार से समग्र को लिंक किया जा रहा है इसी काम के लिए कियोस का संचालक मोहित दहीकर के द्वारा पैसे की डिमांड कर रहा है इस समग्र में लांजी SDM स्रीमती जोति ठाकुर ने कहा कि इस मामले को आपके द्वारा हमारे संग्यान में लाया गया है जिस मामले के जाच हमारे द्वारा की जावेगी अगर जाज में पाया जाता है कि काली माठी के कियोस का संचालक मोहित दहीकर के द्वारा महिला उपभोगताओं से KYC कराने के 30 रुपए लेना पाया जाता है तो विधिवत रूपसे जाज करा कर काली माठी कियोस का संचालक पर प्रस्तावित कारिवाही की जाएगी इस मामले के विशाय में विवेक कुमार सोलंग की FICI सेक्ट लिमिटेड वोपाल से जानकारी ली गई तो उनके द्वारा कहा गया कि लांजी के ग्राम काली माटी में हमारे कियोस्क सेंटर की एक साखा है जिसके ID मोहित दहीकर के नाम से संचालित की जा रही है जिसके सिकायत के तोर पर बताया जा रहा है कि उपभोगताओं से उनके द्वारा KYC कराने के 30 रुपए बेवज़ लिए जा रहे हैं परंदु SBI IC Act यह कभी नहीं कहता कि आपको KYC करने का 30 रुपए लगता है और नियम में यह भी यही कहीं भी नहीं लिखा है कि आपको यह चार्जे सुल्ला है इस मामले की जाच करवाई जाएगी अगर जाच में पाया जाता कि कियोस का बैंक सेंटर काली माटी के संचालक मोहित दही करके द्वारा KYC कराने के 30 रुपए लिए गए हैं तो हमारे द्वारा उस कियोस का सेंटर के आईडी बंद कर दी जाएगी एंबिसेजियर 24 न्यूज एक्सप्रेस लांज से पावन का शेपकी रिपोर्ट आपका परीचर मोहित दहीं को काली माटी में आप यह जो चला रहें क्या है यह मेरा सीयस्पी सेंटर है कब से चला रहे हैं यह तीन सालों तो अभी क्या कर रहे हैं यह सिए क्या कर रहे हैं क्यों इसमें के वाइसी जो करवाने आए इन्हों ने आरुप लगाते कि आप इन से 30 रूपए ले रहे हैं तो बीस रूपए क्याश्य सेंटिफिकेट का है अगर वो फोटो कापी करवाते हैं अगर तीन से ज्यादा फोटो कापी होती है तो आपके नियम में असा लिखा ह कि आपके वाइसी करने के फोटो को निकाल करेंगे तो अगर अगर तो जरूरी कि लगना यहाँ ज्यादा कलर में तो कुछ लोगों ने भी में भी होता है उसके लिए बिचेक कुछ लोगों ने भी बताएं कि फार्म दे रहे हैं 10 रूपए कि रिष्टा फार्म के लिए र तो आप बता सकते उनको जानकारी देशकते तो आप तो आप तो आप बेच रहे हूं तो आप बेच के और आप बता दे आप दो बहुते तो सेंटर चला रहे हैं तो आप उनको क्यों नहीं बताते कि बेंक में आप दस रुप बचले वहां बहुत ज्यादा भी रहुती असलिए इसलिए में फोटोकापी का पर सब्सक्राइब और इनके द्वारा कहा जाता है कि अगर आपके पार फार्म है तो के वाइसी होगा नहीं प्रणाथ उसकोन जो नहीं होगा प्रणाथ का दिखाओ जो सब्सक्राइब को सबस्क्राइब सरे करते हैं जो सहलें सोब्सक्राइब कहां के निवासी क्राम काली माटी में जो के वाइसी हो रहा है सेंटर से तो आप बता रहें कि इसमें पैसे ले रहें तो कितने पैसे ले रहें इस रूपर एक लोगों से एक लोगों से ना कहां के निवासी तो आपने के वाइसी कब करवाये यहां पर तो कितने पैसे लगे लिए इनने पत्चीस रुपर के वाइसी करवाने के लिए अब काली माटी में कितने पैसे ले रहें यहांपर विस रूपर भी दे रहें कि अच्छा बीस अलग से ले रहें और फाम के अलग तीन क्या करवाने यहां पर तो कितने पैसे लिए हैं यह से लिए इस रूपर फार्म के तीस रूपर लिए बीस के वाइसी के और दस रूपर फार्म के तीने रहें हमारे साथ MBCG 24 न्यूजक स्पेस में तब तक के लिए नमस्का